जैस्री कृष्णा आई ये सुनते हैं आज एकादसी पर गीता का यह अध्यार। स्री महादीर जी कहते हैं प्रिये गीता के वर्ण से संबंध रखने वाली कथा इवं बिश्वरूप अध्याय की पावन महात्मे को श्रवड करो विसारनेत्रोवानी पार्वती। इस अध्याय के महात्मे का पूरा पूरा वर्ण नहीं किया जा सकता। इसके संबंध में सहस्त्रों कथाएं हैं। उनमें से एक यहां कही जाती है प्रडिता नदी के चटपर मेहर कर नाम से विख्यार एक बहुत बड़ा नगर है। उसके प्रकार चारक दिवारी और गोपुर द्वार बहुत उचे हैं। वहां बड़ी बड़ी विश्राम साल आये हैं जिनमें सोने के खंभे सोभा दे रहे हैं। उस नगर में स्रीमान शुखी सांत सदाचारी तथा जितेंद्रिय मनुश्यों का निवाश है। वहां हाथ में सार्व नामक धनुसधारण करने वाले जगदिस्वर भगवान विश्रू बिराजमान हैं। वे परंब्रम्हा के साकार स्वरूप हैं। संसार के नेत्रों को जीवन प्रदान करने वाले हैं। उनका गवरवपूर, स्रीपिग्र, भगवति लच्मी के नेत्र, कमलोद्वारा पुजीत होता है। भगवान की वहजा की, बामन अवतार की है, मेक की समान उनका स्यामवर्ड, तथा कोमलाकृती है, वक्षस्तलप स्रीवत्ष का चिन्द, शोभा पाता है। वे कमल और बनमाला से विभूसित हैं, अनेक प्रकार की आभूसरों से सुसोभी थो। भगवान, बामन, रत्न उप्समुन की सद्री से जान पड़ते हैं। पितांबर से उनके स्याम विग्रह की कांती ऐसी प्रतीत होती हैं, मानों चमकती हुई विजली से घिरा हुआ, इस निग्न मेग शुभा पा रहा हो। उन भगवान बामन का दर्शन करके जीव जन्म इवं संसार के बंधन से मुक्त हो जाता है। उस नगर में मेखला नामक महानतिर्थ हैं, जिसमें असनान करके मनुष्य शाश्वत बैंकुंठ धान को प्राप्त होता है। वहाँ जगत के स्वामी करुडा सागर भगवान नर्शिंग का दर्शन करने से मनुष्य सार जन्मों के किये हुए घूर पाप से छुटकारा पा जाता है। जो मनुष्य मेखला में गरेश जी का दर्शन करता है, वह सदादुसकर विग्नों के भी पार हो जाता है। उसी मेघड कर नगर में कोई स्रिष्ट ब्रामः थे, जो ब्रमचर्य परायर मम्ता और अहंकार से रही। बेट सास्त्रों में प्रविर जितेंद्रिय तथा भगवान वाशुदेव के सर्डागत थे। उनका नाम सुनन्द था। प्रिये विस सारंग धनुष्धार करने वाले भगवान के पास गीता के ग्यारवे अध्यार विश्वरूप दर्शन योग का पाठ किया करते थे। उस अध्यार के प्रभाव से उन्हें ब्रम्ध ज्यान की प्राप्ती हो गए थे। परमानन संदोह से पुर उत्तम ज्यानमै समाधि के द्वारा इंद्रियों के अ वैजब भ्रहस्पती सिंग, रासीम्य, इस्थित्थे, महायोगी सुननने, गुदावरी तेत की यात्रा रमकी, विक्रम्ष, बिरस्तिर्थ, तारा तेत, कपला संगम, अश्टतिर्थ, कपला द्वार, नर्शिंगवन, अंबिकापूरी, तथा करस्थान पर आणी छेत्रो में अश्नान और दर्शन करते हुए, विबाह मंदक नामक नगर में आए, वहां उन्धोंने प्रतिक घर में जाकर अपने ठारने के लिए अस्थान मांगा, परंतु कहे भी उन्हें अस्थान नहीं मिला, अंत में गाउं के मुक्षिया ने उन्हें एक बहुत बड़ी धर् दिखा दी, ब्रामर ने साथियों सहित उसके भीत जाकर रात में निवास किया, समेरा होने पर उन्होंने अपने को तो धन साला के बाहर पाया, किन्तु उनके और साथी नहीं दिखाई दिये, वे उन्हें खोदने के लिए चले, इतने में ही ग्रामपाल मुक्षिया से उनक जवान पूशों में तुम सबसे पवित्र हो, तुम्हारे भीतर कोई लोकुत्तर प्रभाव बिदमान है, तुम्हारे साथी कहा गए और कैसे इस भवन से बाहर हुए, इसका पता लगाओ, मैं तुम्हारे सामने इतना ही कहता हूँ कि तुम्हारे जैसा तपस्वी मुझे दूसरा कोई नहीं दिखाई देता विप्रवर तुम्हें किस महामंत्र का घ्यान है किस विद्या का आश्रह लेते हो तथा किस देवता की रिया से तुम्हें अलवकिक सक्ती आ गई है भगवान कृपा करके इस गाव में रहो मैं तुम्हारी सवसेवा सुस्रुसा करूंगा यो कहकर ग्रामपाल ने मुनिश्वर सुनंद को अपने गाव में ठहरा लिया वह दिन रात बड़ी भक्ती से उनकी सेवा तहल करने लगा जब 7-8 दिन बीथ गए तब एक दिन प्रातहकाल आकर वह बहुत दुखी हो महात्मा के सामने रोने लगा और बोला हाई आज रात म प्राति राचस ने मुझ भागी हिन के बेटे को चवा लिया है मेरा पुत्र बड़ा ही गुरवान और भक्तिमान था ग्रामपाल के इस प्रकार कहने पर योगी सुननन ने पूछा कहां है वह राचस और किस प्रकार उसने तुम्हारे पुत्र का वच्छड किया है परवाशियों ने मिलकर उसे प्रातना की, राचस तुम हम सब लोगों की रच्छा करो, हम तुम्हारे लिए भोजन की विवस्था किये देते हैं, यहां बाहर के जो पथिक रात में आकर निद लेने लगे, उनको खा जाना, इस प्रकार नागरिक मनुस्यों ने गाउं के मु उन्हें ऐसा करना पड़ा, तुम भी अन्यराहगीरों के साथ इस घर में आकर सोय थे, कि राचस ने उन सबों को तो खा लिया, केवल तुम्हें छोड दिया, द्विजुत्तम तुम में ऐसा क्या प्रभाव है, इस बात को तुम्हें जानते हो, इस समय मेरे पुत्र का एक म मित्र आया था, किन्टु मैं उसी पहचान न सका, वह मेरे पुत्र को बहुत ही प्रिय था, किन्टु अन्यराहगीरों के साथ उसे भी मैंने उसी धर्म साला में भेदिया, मेरे पुत्र ने, जब सुना की मेरा मित्र भी उसमें प्रभेश्च कर गया है, तब वहुछ से वह से ले आने के लिए गया परंतु राचस ने उसे भी खा लिया आज समेरे मैंने बहुत दुखी होकर उस पिसात से बुछा ओ दुष्टात्मा तुने रात में मेरे पुत्र को भी खा लिया तुम्हारे पेट में पड़ा हुआ मेरा पुत्र जिससे जिवीत हो सके ऐसा कोई मैंने भच्छर किया है अन्य पच्कों के साथ तुम्हारा पुत्र भी अंजाने में ही मेरा ग्राश्ट बन गया है वह मेरे उदर में जिस्प्रका जिवीत और रचित करा सकता है वह उपाय श्वयम बिधाता ने ही कर दिया है जो ब्राभर सदागीता के ग्यारहवे अध्य अध्याय का पाठ करता हो उसके प्रभाव से मेरी मुक्ती होगी और मरे हुऊं को पुनः जीवन प्राप्त होगा यहां कोई ब्रामहर रहते हैं जिनको मैंने एक दिन धर्म साले सी बाहर कर दिया था वे निरंतर गीता के ग्यारहवे अध्याय का जब किया करते हैं इस कारुस राशस का संदेश पाकर मैं तुम्हारे निकटाया हूं ब्रामहर ने पूछा ग्रामपाल जो रात में सोई हुए मनुश्यों को खाता है वो प्रारी किस पाप से राच्छ सुआ है ग्रामपाल बोला ब्रामहर पहले इस गाव में कोई किसान ब्रामहर रहता था एक जिन वह अगहनी के खेत की क्यार्यों की रच्छा करने में लगा था, वहां से थोड़ी ही दूर पर एक बहुत बड़ा गिद किसी राही को मार कर खा रहा था, उसी समय एक तपस्वी कहीं से आ निकले, जो उसे राही को बचाने के लिए दूर से ही दया दिखाते आ रहे थे, गिद उसराही को खाकर आकास में उड़ गया, तपतपस्वी ने कुपीध होकर, उसकी साथ से कहा ओ दूस्ठ हलवा है, तुझे धिकार है, तू बड़ा ही कठोर और निर्दई है, दूसरे की रच्छा से, मुझ मोर कर केवल पेट पालने के धंधे में लगा है, तेरा दाह वाले जीव, सर, सत्र, अगनी, विष्ट, जल, गिद, राचस, भूत तथा बिताल आदि के द्वारा घायल हुए मनुस्यों की, सक्ति होती हुए भी अप्च्छा करता है, वह उनके वद का फल पाता है, जो सक्ति साधी होकर भी, चोर आदि के चंगुन में फसे हुए ब्रामर को छुडाने की चेश्टा नहीं करता, वह घोर नरक में परता और पुनभेलियों की योनी में जन लेता है, जो बन में मारे जाते हुए, तथा गिद और ब्यागर की द्रिष्टी में पड़े हुए जीव की रच्छा के लिए छोडो छोडो की पुखार करता है, व विभगमान विश्रू के उस परंपत को पाते हैं, जो योगियों के लिए भी दुरलव है, सहस्त्रास्तों में एक यग्य और स्ववाजपी यग्य मिलकर सरणा बत्रच्छा की सोलहमी कला के बराबर भी नहीं हो सकती, दिन तथा भैभी जीव की उपेच्छा करने से, पु जाने में समर्थ होते हुए भी, जो इसकी रच्छा नहीं की, इससे तू निर्दई जान पड़ता है, अता तू राच्छ सोजा, हल महा बोला, महात्मन मैं यहाँ पस्थित अवस्य था, कि तु मेरे नेत्र बहुत देश से खेट की रच्छा में लगे थे, अता पास होने पर भी गित के द्वारा मारे जाते हुए, इस मनुशे को मैं नहीं जान सका, अता मुझ दिन पर आपका अनुग्रह होना चाहिए, तपस्वी ब्रामण ने कहा, जो प्रती दिन, गीता के 11 अध्याय का जब करता है, उस मनुशे के द्वारा भी मंत्री जल, जब तुम्हारे मस्तक पर पड़ेगा, उस समेट भी साब से शुटकारा मिल जाएगा, यह कहकर तपस्वी ब्रामण चले गए, और वह हलवाया राचस हो गया, अता द्वी से तुम चलो, और 11 अध्याय से 13 के जल को अभी मंत्रीत करो, फिर अपने ही हाग से उस राचस के मस्तक पर उसे ग्रामण पाल की यह सारी प्राटना सुनकर ब्रामण का हृदय कवडा से भराया, वे बहुत अच्छा कहकर उसकी साथ राचस के निकटाए, वे ब्रामण योगी थे, उन्होंने विशुरूप दरसन नामक 11 अध्याय से जल अभी मंत्रीत करके उस राचस के मस्तक पर दे मा गीता के 11 अध्याय के प्रभाव से वह स्राप से मुक्त हो गया, उसने राचस दे का परित्या करके चतुर भुज रूप धारर कर लिया, तथा उसने जिन सहस्त्रों पथिकों को भच्छर किया था, वे भी संख, चक्र एवं गदा धारर किये, चतुर भुज हो गये तब पस्चार, वे सभी विमान आरुण हुए, इतने में ही घ्रामपाल ने राचस से कहा, निसाचर मेरा पुत्र कौन है, उसे दिखाओ, उसकी यो कहने पर दिप्य बुद्धिवाने राचस ने कहा, ये जो तमाल के समान स्याम, चार हुजाधारी, मारिक्यमे मुकुट से सुसोभी, तथा दिविमर्यों के बने हुए कुंडलों से अलंकरित है, हार पहने के कारण, जिनके कंधे मनोहर प्रतीत होते हैं, जो सोने के भुजबंदों से विभुसी, कमर की समान नित्रवाले, इस निग्द रूप तथा हाथ में कमन लिये हुए है, और दिविवान प पुत्र हस पड़ा, और इस प्रकार कहने लगा, पुत्र बोला, ग्राम पाल, कई बार तुम भी मेरे पुत्र हो चुके हो, पहले मैं तुम्हारा पुत्र था, कि तु अब देवता हो गया हो, इन ब्रामर देवता के प्रसाद से बैंकुंध धाम को जाओंगा, देखो, यह निसाचर भी, चतुर्भुज को प्राप्थ हो गया है, ग्यारहवे अध्याय के महात्मे से, यह सब लोगों के साथ, स्री विश्रुधाम को जा रहा है, अता तुम भी, इन ब्रामर देव से गीता के ग्यारहवे अध्याय का अध्यन करो, और निरंतर, उसका जब करते रहो इसके संदेह नहीं की, तुम्हारे भी ऐसी ही उत्तम गती होगी, तात, मनुश्यों के लिए साधू, पूर्षो का संग सर्वता दुल्लव है, वह भी समय तुम्हे प्राप्थ है, अतापना अभिष्ट सिद करो, धन, भो, दान, यग्य, तपस्या और पुरो कर्मों से क्य दालेना है, विश्वरू पाध्याय के पार से ही परमकल्यार की प्राप्ती हो जाती है, पूरा नन संदोर्ष्वरू उप्सिर्किष्ट नामक ब्रह्मा के मुक्से, कुरू छेत्र में अपने मित्र अर्जुन के प्रति जो अमरित में उग्देश निकला था, वह स्री दुखों का नास करने वाला है, मैं उसके स्वा दूसरे किसी साधन को ऐसा नहीं देखता, अतह उसी का भ्यास करूँ, स्री महादीर जी कहते है, यो कहकर वह सबके साथ परमधाम को चला गया, तब ग्रामपाल ने ब्रामः के रुक से उस अध्याय को पढ़ा, फिर वे दो लोही उसके महाद में से विश्रुधाम को चले गए, पारवती इस प्रकार तुम्हें ग्यारहमे अध्याय भागवत गीता की कथा सुनाई है,